Merry Christmas everyone. आप जुड़ चुके हैं the bull of Dalal Street channel के साथ और मेरा नाम है jatinagarwal। टॉपिक्स आप समझ ही गए होंगे आज हम मोतीलाल ओसवाल की वेल्थ क्रिएशन स्टडी को डिस्कस करने वाले हैं। बट उससे पहले क्रिसमस और न्यू ईयर का एक छोटा सा प्रेजेंट सभी सब्सक्राइबर्स और व्यूअर्स के लिए। तो बहुत बार होता क्या है कि आप लोग मुझे कॉल करके पूछते हैं या ईमेल्स ड्रॉप करते हैं या व्हाट्सएप पे पूछते हैं कि मार्केट का आउटलुक क्या है या मार्केट के अंदर क्या-क्या हुआ। तो मैंने सोचा कि कुछ ऐसी कस्टमाइज सर्विस आप लोगों के लिए बनाई जाए जिसके अंदर रिकॉर्डेड सेशन ना हो बट लाइव डिस्कशन हो। तो लाइव डिस्कशन होगा तो आप लोग इंटरेक्ट कर पाएंगे, छोटे बैचेस रखेंगे, कोशिश करेंगे कि फाइव टू सिक्स पीपल हो एक बैच के अंदर, and you know Q and A हो सकता है, फिर लाइव डिस्कशन हो गया, मैं अपना एनालिसिस बताऊंगा, थीसिस बताऊंगा, जो भी मुझे समझ आया मार्केट्स के अंदर क्या-क्या हुआ है। तो हो सकता है किसी सेशन में मैं बैठूं, किसी सेशन में यश बैठे, एंड डेफिनेटली हम दोनों मिलके आपको बहुत ढंग से गाइड कर सकते हैं। एंड, uh, मैंने सोचा कि क्यों ना उस बेसिस पे एक सर्विस लाई जाए। तो अभी के लिए ये जो नई सर्विस आ रही है, स्क्रीन पे अब आपको प्राइसेस वगैरह दिख जाएंगे, डिस्काउंटेड प्राइस हैं, बिल्कुल मैं प्राइस नहीं बढ़ाने वाला। I think this is fair enough. One month के लिए फाइव थाउजेंड रुपीज़ का प्राइस जो है, एंड ये मेरा सभी व्यूअर्स के लिए, सभी सब्सक्राइबर्स के लिए क्रिसमस और न्यू ईयर का प्रेजेंट है। चलिए गाइस, ऑफर आपको बता दिया, क्रिसमस हमने विश कर दिया। Now coming back to our wealth creation study का टॉपिक, मोतीलाल ओसवाल हर साल कंडक्ट करते हैं study and mister Raamdeo Agrawal इसको हेड करते हैं हमेशा। आपको पता है रामदेव अग्रवाल एंड मोतीलाल ओसवाल, इन दोनों ने मिलकर कंपनी फाउंड करी थी जो Motilal Oswal asset management company है। हमें पता है कि स्टॉक ब्रोकिंग में है, mutual fund हाउस है, सब कुछ है। तो ये जो कंपनी है, या मैं कहूँगा जो रामदेव अग्रवाल जी हैं, वो हर साल एक वेल्थ क्रिएशन स्टडी निकालते हैं। उसमें हम बड़ी सारी अलग-अलग चीज़ें सीखते हैं एंड मेरे जैसे इन्वेस्टर्स को तो बहुत बेसब्री से इंतजार होता है कि इस बार हमें क्या नया देखने को मिलेगा। तो I think if I remember correctly, last time की जो स्टडी थी वो मैनेजमेंट की क्वालिटी के ऊपर थी, एंड इस बार जो इन्होंने स्टडी करी थोड़ी डिफरेंट है, एक चेकलिस्ट टाइप बनाने की कोशिश करी इन्होंने। पच्चीसवीं वेल्थ क्रिएशन स्टडी है, ट्वेंटी फाइव ईयर्स हो गए guys, that is what is consistency. जब हम शेयर्स भी उठाते हैं ना, हम यही देख रहे होते हैं कि ईयर ऑन ईयर आप परफॉर्म कर सकते हो कि नहीं, ईयर ऑन ईयर आप डिलीवर कर सकते हो कि नहीं, आप कितने कंसिस्टेंट हो। तो आपको लाइफ में खुद भी कंसिस्टेंट होना जरूरी है और जो आपकी कंपनीज है उनको कंसिस्टेंट होना भी बहुत जरूरी है। तो जो ये स्टडी है इसको डिटेल में समझेंगे, स्क्रीन पे लेकर चलूंगा, पूरी स्टडी को गो थ्रू करेंगे। फ्रीली अवेलेबल है Motilal Oswal wealth creation study, आप लिखेंगे आपको मिल जाएगी, कोई दिक्कत नहीं है। बहुत ज्यादा इंसाइटफुल और बहुत ज्यादा यूजफुल होती है। मैं कहूंगा कि जैसे यूएस इन्वेस्टर्स के लिए या ग्लोबली हम सुनते आ रहे हैं कि बर्कशायर हैथवे के जो लेटर्स होते हैं, letters to the share holders जो वॉरेन बफेट लिखते हैं, वो बहुत इंपॉर्टेंस के होते हैं। इसी तरीके से अगर आप इंडिया में इन्वेस्ट कर रहे हैं तो जो मोतीलाल ओसवाल की वेल्थ क्रिएशन स्टडी है, which is always, I think which has always been headed by mister Raamdeo Agrawal, वो उतना ही क्रूशियल डॉक्यूमेंट है या उतना ही क्रूशियल पीस ऑफ इंफॉर्मेशन है जितना मिस्टर वॉरेन बफेट लिखते हैं जो अपने शेयर होल्डर्स के लिए लेटर्स। एंड यहाँ पे हम देखते हैं कि, अ, मिस्टर रामदेव अग्रवाल लिखते हैं, you know, सब लोगों के लिए एक प्रॉपर वेल्थ क्रिएशन स्टडी करते हैं। तो चलते हैं अपने स्क्रीन पे, ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करेंगे एंड, uh, बहुत ढंग से डिटेल में समझेंगे। वीडियो हो सकता है थोड़ी लंबी लगे आप लोगों को, बट ये वीडियो लंबी होनी ज़रूरी भी है। जिन्होंने इतनी मेहनत करके इस वेल्थ क्रिएशन स्टडी को बनाया उनको ड्यू देना भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है एंड कुछ भी ना छूट जाए वो मेरा टास्क रहेगा इसके अंदर। तो इस रीज़न से भी हो सकता है आप लोगों को थोड़ी वीडियो लंबी लगे, बट मेरी पूरी कोशिश रहेगी कि this is going to be one of the most interesting videos that you are going to see. And wealth creation study पे चलते हैं, समझते हैं कि हम इसको प्रैक्टिकली कैसे अप्लाई कर सकते हैं अपनी लाइफ के अंदर, अपने stocks के अंदर, अपने पोर्टफोलियोज के अंदर। और you know स्क्रीन पे वीडियो को कंक्लूड करेंगे, बट कंक्लूजन थोड़ा सा बाद में आएगा। अभी चलते हैं discussion, let us enjoy the ride, let us enjoy the journey. तो गाइज फाइनली हम आ चुके हैं अपने स्क्रीन के ऊपर। क्यूजीएलपी चेकलिस्ट, 25 साल हो चुके हैं। क्वालिटी, ग्रोथ, लॉन्जेविटी और प्राइस, ये मोतीलाल ओसवाल का फंडा रहा है शुरू से ही, बहुत टाइम से मंत्रा रहा है, मैं कहूँगा मंत्र रहा है। 25 क्वेश्चन, 25 फ्रेमवर्क्स देखेंगे इन्होंने इस बार क्या डिफरेंट किया है, क्या अलग किया है। हाईलाइट्स क्या है? Time is a friend of good companies and enemy of bad companies. In 25 years successful companies grow to unimaginable levels in sales, profits and market cap. तो गाइज ये बहुत ही, बहुत ही एक इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है, क्योंकि जब भी हम इन्वेस्टमेंट करने जाते हैं तो काफ़ी लोग ये सोचते हैं कि नहीं यार 2 साल हो गए, 3 साल हो गए, स्टॉक प्राइस में मूवमेंट नहीं आ रही, सामने वाला का शेयर इतना बढ़ गया, मेरा इतना ही बड़ा है, क्या मैं इसको बेच दूं, क्या करूं। तो ये सारी बड़ी दिक्कत की बात हो जाती है। इस तरीके से इन्वेस्टमेंट नहीं वर्क करती। जब आप एक्चुअली लंबे समय के लिए निवेश करते हैं तो आपको पता चलता है कि क्या भयानक कंपाउंडिंग आपको मिलती है अच्छी कंपनीज के अंदर, वो उस लेवल पे ग्रो कर जाती हैं कि आप सोच नहीं सकते। Of the top 500 companies listed in 95, only 100 companies have outperformed the benchmark over the next 25 years. तो जो मैं आप लोगों से कहता हूं कि एक लीन मीन कंपाउंडिंग मशीन बनाएं, वो इसलिए मैं कहता हूं लीन मीन कंपाउंडिंग मशीन, यानी कि आपको कंपनीज वैसी देखनी है जो उस ब्रैकेट को फिट करती हैं। पोर्टफोलियो लीन होना चाहिए, कंपनीज मीन होनी चाहिए और वो पोर्टफोलियो एक कंपाउंडिंग मशीन होना चाहिए। हम देख रहे हैं कि काफ़ी कंपनीज you know आपके sensex को ही आउट परफॉर्म नहीं कर पा रही, इंडेक्स को ही आउट परफॉर्म नहीं कर पा रही, तो बहुत बड़ी दिक्कत हो जाती है। Stock returns are slaves of earnings power and growth. In the very long run valuations matter less. तो काफ़ी लोग कहते हैं कि क्या हमें इस वैल्यू पे स्टॉक को लेना चाहिए, नहीं लेना चाहिए, you know ये गिर जाएगा, 10 दिन बाद ले लें, इसे महीने बाद ले लें, 6 महीने बाद। अगर आपकी होराइजन, अगर आपका इन्वेस्टमेंट का होराइजन बहुत लंबा है तो आपको नहीं फर्क पड़ता। अगर अर्निंग्स आएंगी, ग्रोथ आएगी, स्टॉक का प्राइस भागेगा।
The future always holds a lot more promise. Over 50% of the current market cap is made up of listings post 1995. यानी कि जो भी बेसिकली आप सोचो कंपनीज हैं जो फ्यूचर में लिस्ट होने वाली हैं, they are going to be as exciting और even more exciting than the companies that are listed right now. बहुत ही बहुत ही बढ़िया पॉइंट है। बहुत बार लोग कहते हैं क्या हमें रिलायंस जैसी कंपनी वापस देखने को मिलेगी, क्या हमें एक्स वाई जेड जैसी कंपनी वापस देखने को मिलेगी। अजी आपको उससे बढ़िया कंपनीज देखने को मिलेंगी। और ये डेटा हमें दर्शा रहा है कि जो नई नई कंपनीज खड़ी होती जा रही हैं वो और भी अच्छे से रिटर्न्स डिलीवर कर रही हैं। Equity investing is complex. A checklist is an excellent tool to bring discipline to the process. तो देखिए गाइस, इक्विटी investing वैसे बड़ा सिंपल होता है, मेरे हिसाब से बहुत सिंपल है, मैं कोर्स में भी ये बताता हूँ। हम इसे कॉम्प्लिकेटेड डेफिनेटली बनाते हैं। कॉम्प्लेक्स क्यों है लेकिन ये? क्योंकि इसके अंदर बहुत सारी चीज़ें हो जाती हैं जो आपको देखनी पड़ती हैं। तो इस बार इन्होंने twenty fifth wealth creation study में 25 क्वेश्चंस बनाए हैं। The 25 questions here and the 25 related frameworks are a good starting point for an investor to create their own checklist over time. तो बेसिकली अगर आप मार्केट्स में नहीं हैं, आपके पास अपनी कोई चेकलिस्ट नहीं है, आप चीज़ें चेक नहीं करते अभी भी इन्वेस्ट करने से पहले, ये जो मोतीलाल ओसवाल की चेकलिस्ट है उसको आप डेफिनेटली यूज कर सकते हैं और वो एक अच्छा स्टार्टिंग पॉइंट हो सकता है आपके लिए। अब हम देखते हैं जो टॉप 10 वेल्थ क्रिएटर्स की ये लोग बात कर रहे हैं 1995 से 2020। तो गाइस सबसे बड़ा चेंज यही है, हमेशा 5 साल का डेटा लिया जाता था, इस बार 25 साल का डेटा लिया है। हैवी कंपाउंडिंग आपको कंपनीज में दिखेंगी। फास्टेस्ट 25 इयर्स की प्राइस की क्या अगर Infosys, Pidilite, Eicher, Shree Cements, Berger, Honeywell Automation, Sun Pharma, Bajaj Finance, Motherson और ब्रिटानिया, बहुत ही जानी पहचानी कंपनीज हैं, बहुत ही दिग्गज कंपनीज हैं, अपने सेक्टर्स में बहुत ही अच्छे से परफॉर्म करती हैं और बहुत हैवी कंपाउंडिंग दी है इन्होंने। 25 साल के अगर हम रिटर्न है बहुत हैवी है। और आप देखो सन फार्मा में, मदरसन में, जिनमें इतनी करेक्शन चल रही है इस समय, फिर भी इन्होंने कितनी हैवी कंपाउंडिंग दी है। बिगेस्ट वेल्थ क्रिएटर कौन है, यानी कि जिन्होंने सबसे ज्यादा वेल्थ बनाई है, रिलायंस इंडस्ट्रीज, मोटा भाई, कोई दो राय ही नहीं है इस बारे में। 3 गुना हो गया है मैं कहूँगा स्टॉक कुछ टाइम में, और क्या बढ़िया रिटर्न्स डिलीवर करता हुआ चल रहा है। Hindustan Unilever, Infosys, H D F C, Kotak Mahindra Bank, I T C, Asian Paints, Nestle, Bajaj Finance, L and T. Consistent compounding किसकी है, तो ये एक इन्होंने अलग चीज करी है। इस बार इन्होंने पॉइंट्स दिए, fastest wealth creator, biggest wealth creator, और ये आपके जो होते हैं ना हर 3 साल के पीरियड में किसने अच्छे से डिलीवर किए रिटर्न्स, उसको लेके इन्होंने कंसिस्टेंसी का स्कोर बनाया। Kotak, Berger, H D F C, Pidilite, Shree Cement, Honeywell Automation, Motherson Sumi, Asian Paints, Dabur और सन फार्मा। गजब की कंपाउंडिंग है, गजब के कंसिस्टेंट कंपाउंडर्स हैं ये लोग। ऑलराउंड अगर हम देखें तो बेस्ट किसकी रैंकिंग निकल रही है, कोटक।
Pidilite, Asian Paints, Shree Cements, Berger, HDFC, Sun Pharma, Bajaj finance, Dabur और हनीवेल ऑटोमेशन। अब मैं आप लोगों से एक पॉइंट यहाँ पे रेज करना चाहूंगा, आप लोगों को एक चीज बताना चाहूंगा। एचडीएफसी बैंक आपको लिस्ट में नहीं दिख रहा है क्योंकि वो छह महीने बाद लिस्ट हुआ था, तो अगर वो होता लिस्ट में तो हो सकता है कोटक से भी बेटर रैंकिंग लेकर आता, वो कोटक नंबर टू पे हो जाता। सेकंड मैं आपको बताना चाहूंगा जो ऑल राउंड रैंकिंग है ना, आप देखोगे इसके अंदर मोस्टली बिजनेसेस जो हैं कंज्यूमर फेसिंग हैं, तो बी टू सी बिजनेसेस को मार्केट वैल्यू अलग देती है, ज़्यादा देती है, बी टू बी को थोड़ा कम देती है, और बी टू जी यानी बिजनेस टू गवर्नमेंट को तो और भी कम देती है। तो हमें देखना होता है कि मार्केट किस चीज़ को ज़्यादा वैल्यू दे रही है और उसी पे आप बेट करें। Kotak Mahindra bank B to C, Pidilite B to C, Asian Paints B to C, Shree Cement B to C, Berger B to C, H D F C B to C, Sun Pharma generic pharma manufacturer, Bajaj finance, Dabur India, Honeywell Automation B to B business. तो definitely B to C businesses को ज़्यादा वैल्यू मिलती है। अब आप कहोगे कि यार एच डी एफ सी वगैरह भी तो you know corporate से डील करते हैं, बिजनेसेस से करते हैं, बिल्कुल करते हैं, बट ये कंज्यूमर फेसिंग बिजनेसेस हैं, तो वो मैं आपको बताना चाह रहा हूँ। थोड़ा चलते हैं, स्क्रोल करते हैं इसको। सेलिब्रेटिंग 25 इयर्स, ये मैं आपको बता ही चुका हूँ। कितने टॉपिक्स देखिए इन्होंने कवर करें, कौन सा बिजनेस अच्छा है, कैसे ग्रोथ को वैल्यू किया जाए, मल्टी बैगर्स के क्या कैरेक्टरिस्टिक्स होते हैं, components of value, role of interest rates, और लास्ट मैंने आपको कहा था मैनेजमेंट इंटेग्रिटी, मैनेजमेंट के ऊपर इन्होंने बात करी थी पिछले वाले में अपने। अब ये इन्होंने 25 क्वेश्चंस बना रखे हैं, 25 you know checklist हो गई आपकी, तो वो हम देख लेते हैं। पहले की फाइंडिंग्स देख लेते हैं, इन्होंने क्या की फाइंडिंग्स करी हैं इस बार। ऑब्जेक्टिव इनका क्या था? ऑब्जेक्टिव तो देखो हमेशा यही होता है कि आप अपनी नॉलेज एनहांस कर सकें, आप कुछ ऐसा चीज़ ढूंढ सकें जो बाकी टाइम में आप नहीं ढूंढ पाए हैं, कुछ ऐसा इनसाइड डेटा आपको दे जाए जिसको देख के आपको लगे अरे यार ये तो मेरी आंखों के सामने था, मेरा ध्यान कैसे नहीं है इसमें। तो डेफिनेटली इनका कॉन्सेप्ट मेथड मैं आपको कहूँगा कि आप पढ़ सकते हैं खुद से, बट मैं इस पर टाइम नहीं व्यतीत करना चाहूँगा। क्यों? क्योंकि ये सारी चीज़ें थियोरेटिकल हैं, आप इनको पढ़ सकते हैं। मैं आपको बताना चाहूँगा कि इसको अप्लाई कैसे किया जाए। तो आप देख सकते हैं गाइस, जो टॉप 25 फास्टेस्ट वेल्थ क्रिएटर्स की यहाँ पे बात हो रही है, इनका पी रेशियो इन्होंने बता रखा है। 1995 में इन्फोसिस का पी रेशियो ज़्यादा था और अभी कम है। पिडिलाइट में एक हैवी हैवी valuation रिवीजन हुआ है। ऐसे आप देख सकते हैं मोस्टली कंपनीज के अंदर valuation का रिवीजन हुआ है, बट कुछ कुछ कंपनीज हैं मदरसन जैसी जिनको पहले valuation ज़्यादा दे रही थी मार्केट, बट अब कम दे रही है। तो होता क्या है, अगर आपकी अर्निंग्स आ रही है तो स्टॉक प्राइस तो कंपाउंडिंग देगा ही देगा। जो आपका प्राइस है या जो मैं कहूँगा पीई रेशियो की valuations हैं वो अपवर्ड या डाउनवर्ड रिवीजन हो रहा है उसके अंदर, ठीक है, that is a different thing, but अगर आपकी अर्निंग्स आ रही है कंपाउंडिंग होके ही रहेगी। एंड मदरसन और इन टाइप की कंपनीज बहुत ही शानदार कंपनीज होती हैं।
अगर हम चलते हैं टॉप 25 बिगेस्ट वेल्थ क्रिएटर्स पे तो ये क्वांटम दिखा रहा है, तो जो बड़ी कंपनीज हैं वो और बड़ी होती जा रही हैं। तो इस लिस्ट को आप पॉज करके गो थ्रू कर सकते हैं, बट आई डोंट थिंक इसके अंदर कुछ दर्शाने का या यू नो मेरा एक्सप्लेनेशन करने का है। कंसिस्टेंट वेल्थ क्रिएटर्स मुझे लगता है सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। अगर आप कंसिस्टेंट वेल्थ क्रिएटर्स पे भी फोकस करके अपना पोर्टफोलियो बनाते हैं तो you are going to do very very well in the markets. Kotak Mahindra bank तो भैया कमाल की रिटर्न्स है, कमाल की रिटर्न्स है, कमाल के प्रमोटर हैं उदय कोटक जी, एंड हम देख रहे हैं उसकी स्टॉक प्राइस की परफॉर्मेंस कहीं ना कहीं दिख रही है। तो लोग मुझसे काफ़ी पूछते हैं कि आप बाहर की यू नो कंपनीज में इन्वेस्ट क्यों नहीं करते। तो एक रीज़न तो हो जाता है गाइस, देखो कि इंडियन कंपनीज इतनी सारी हैं, उन्हीं को आप ट्रैक कर लो, उन्हीं को देख लो, ठीक है। बाहर की कंपनीज डेफिनेटली बहुत सारी बहुत अच्छी हैं, बट यू नो फिर भी आपको रिसर्च विसर्च करनी और काफ़ी चीज़ें हो जाती हैं। सेकेंड बात ये हो जाती है कि टैक्सेशन, टैक्सेशन आए हैं। थर्ड बात ये हो जाती है करेंसी कन्वर्जन चार्जेस, वो भी देने पड़ते हैं। फोर्थ बात हो जाती है थोड़ी सेफ्टी को लेके, एंड सेफ्टी इस बेसिस पे मैं कह रहा हूँ कि मान लो वहाँ पे कोई ब्रोकर फ्रॉड वगैरह होता है, यहाँ पे मुझे प्रोसीजर पता है उस चीज़ का, मेरे साथ हो भी चुका है फेयर वेल्थ के केस में, बट वहाँ पे मुझे नहीं पता कि किस तरीके से रिकवरी आएगी, मेरे को जाना पड़ेगा, क्या करना पड़ेगा, कितने टाइम में सेटलमेंट होता है। येस, इंश्योरेंस से सब कुछ कवर्ड होता है, but still I mean it's a big headache. And fifth जो मैं कहना चाहूँगा, यार ऐसी कंपनीज अगर आपके देश में हैं तो काहे बाहर जाना। वही होता है ना, बगल में छोरा शहर में ढिंढोरा, वही वाली बात है यहाँ पे। तो फोकस करो जो चीज़ इजीली एक्सेसिबल है, अगर उसमें रिटर्न्स बन रही है, उसमें पैसा बन रहा है, तो वहाँ फोकस करो। Sector mix of top 100 wealth creators, बहुत ही बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ है ये। ये आपको बताता है कि कौन से काइंड ऑफ बिजनेसेस जो हैं, कौन से टाइप के बिजनेसेस हैं जो एक्चुअली पैसा कमा रहे हैं। कंज्यूमर एंड रिटेल के 14 बिजनेसेस, ऑयल एंड गैस में 2। ऑयल एंड गैस का मैं आपको बता दूं, इसके अंदर रिलायंस आ रहा है, इसलिए ये सेक्टर यहाँ पे आपको दिख रहा है, वरना जो नेट वेल्थ क्रिएटेड है अगर इसमें रिलायंस माइनस कर दूं, I don't think, uh, you know और कोई कंपनी इतनी वेल्थ क्रिएट कर सकती है। एनबीएफसीज और बैंक्स के जो हैं प्राइवेट सेक्टर के, तो ऑब्वियसली एचडीएफसी बैंक बाद में लिस्ट हुआ था, इसलिए वो यहाँ पे कवर्ड नहीं है, यहाँ पे सिर्फ कोटक आ रहा है, बट आप देखो कितनी बड़ी वेल्थ क्रिएट करी है उसने। फार्मा आईटी बहुत ही शानदार, पेंट्स की जो हमारी कंपनीज हैं भैया बहुत ही अच्छी हैं, कोई दिक्कत ही नहीं है। Asian Paints, Berger Paints, amazing amazing businesses. Pidilite जो हो गया आई थिंक वो भी शायद इन्होंने इसी के अंदर क्लब कर दिया, maybe maybe they have kept it separate, वो मुझे पता नहीं, बट द थिंग इज कि आपको समझ आता है किस टाइप के बिजनेसेस के अंदर रहना है। तो सबसे पहले आपको नजर आती है भैया consumer facing businesses. Consumer facing businesses में रहो, पैसा खुद बनता है। Buy those businesses that you understand and you are going to make a ton of money in this market. Top companies in 1995 which did not make it to the wealth creation list.
Almost 60 of the top 100 market cap companies in 95 did not make it to the wealth creation list as their CAGR was lower than that of Sensex. कमाल है। इसमें आपको भरी हुई सिक्लिकल कंपनीज मिल जाएंगी, मेटल्स की कंपनीज मिल जाएंगी जो ऊपर नीचे ऊपर नीचे बहुत जाती रहती हैं, और आपको कुछ कुछ ऐसी मिल जाएंगी जिनके पास बिजनेस नहीं बचा है, और बाकी आपको गवर्नमेंट की कंपनीज मिल जाएंगी। और एक हमारी प्यारी टाटा मोटर्स है जिसकी भैया कुछ टर्न अराउंड फाइनली होता हुआ हमें दिख रहा है। टाटा केमिकल्स वगैरह के भी कैगर कम है, but yes things are changing for these companies. And एक चीज़ जो मुझे बहुत इंटरेस्टिंग लगी जो मैं बिल्कुल भूल ना जाऊं, Ambuja cements ACC, they did not make it क्योंकि ये लोग बहुत ही कम रिटर्न्स डिलीवर कर पाए हैं। बट आपका श्री सीमेंट देखो यार, सारी लिस्ट में रूल कर रहा है। तो बहुत ज़रूरी होता है क्वालिटी को कभी अंडरमाइन ना किया जाए, उसका प्रीमियम जो होता है वो पे करना ही पड़ता है। सो ये इन्होंने इंटरेस्टिंग डेटा पॉइंट बताए गाइस थोड़े से। तो बेसिकली मार्केट कैप वहाँ पे जो थी कंपनीज की, अगर आप मान लो कि you know उस समय के हिसाब से अगर आप देखो तो भी ये मिड कैप कंपनीज हैं, ऐसा नहीं है कि माइक्रो कैप कंपनीज हैं। 1995 के हिसाब से अगर आज के हिसाब से मार्केट कैप देखते हैं, हाँ हमें कम लगेगी, बट उस समय के हिसाब से भी these were good mid cap companies. तो ऐसा नहीं है कि आपको सिर्फ small cap micro cap companies उनके अंदर दिमाग लगाना है, अब अच्छी कंपनीज के अंदर टिक के अच्छे से पैसा कमा सकता है। And Bajaj Finance is a prime example of being the fastest wealth creator. मतलब कितना रैली करा है स्टॉक। अगर आप बजाज finance के चार्ट को कंपेयर करो एचडीएफसी बैंक या कोटक बैंक से, आपको लगेगा कि उन दोनों ने रिटर्न्स ही नहीं दिए हैं, इतना फर्क है। बताओ 25 मोस्ट प्रॉफिटेबल कंपनीज, तो ये एवरेज रिटर्न ऑन इक्विटी देख रहे हैं भैया, कंज्यूमर फेसिंग बिजनेसेस वो भी एफएमसीजी वाले, इनसे बेटर किसी के रिटर्न रेशियोज हो ही नहीं सकते। तो आप इस लिस्ट को पॉज करके देख सकते हो। It's a brilliant criteria to select businesses and these businesses compound very very heavily. बस हमें पता होना चाहिए कौन सा सिक्लिकल है, कौन सा एक स्ट्रक्चरल ग्रोथ स्टोरी के अंदर अटका हुआ है। 25 companies with highest PAT CAGR. अब हम देख रहे हैं इसके अंदर वेदांता जैसी कंपनी आ रही है। वो क्यों आ रही है? क्योंकि वेदांता, मदरसन, ये लोग एक्विजिशंस बहुत ज़्यादा करते हैं और उस हिसाब से ग्रो करते हैं, तो जो प्रॉफिट की कैगर है वो बढ़ती रहेगी। 25 companies with biggest increase in PAT, तो उसके अंदर हम देख सकते हैं भैया कि कितना कितना तगड़ा प्रॉफिट आफ्टर टैक्स है। तो रिलायंस का सोचो 408, you know ये बिलियन रुपीस के अंदर है सारा, ये जो था इसका प्रॉफिट, और अभी जो प्रॉफिट आ रहा है सोचो कितना कितना बड़ा डिफरेंस है। तो ऑलमोस्ट इनसिग्निफिकेंट है ये, कमाल की बात है। तो this is how wealth is actually created and ये एक्चुअली हुआ है, ये ऐसा नहीं है कि नहीं हुआ है। तो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है आपको समझना कि these things actually happen and you need to trust the system, you need to trust your analysis, you need to trust yourself and you need to have conviction to hold these companies for so long. अब देखो 25 companies with highest sales CAGR, कुछ कुछ नाम ऐसे हैं जिनसे आपको कभी भी अब इनके अंदर नहीं जाना। देवान हाउसिंग, इवन थॉमस कुक जैसों का बिजनेस मुझे कम पसंद है, बट आप ये देख सकते हैं लिस्ट आपको कई सारी चीज़ें पता चलती हैं। एंड डेफिनेटली मैं कहूँगा कि ये जो 25 साल की लिस्ट है इसमें मेरा सबसे ज़्यादा ध्यान जिन पे जा रहा है, obviously Reliance is one of them, Kotak is one of them, Infosys is definitely one of them and Motherson is one of them. I am shocked to see Motherson doing so well even though cyclical industry के अंदर है।
25 companies with biggest increase in sales, तो ये मैट्रिक्स भी आप देख सकते हैं, बहुत ही शानदार डेटा एनालाइज किया हुआ है। 25 fastest book value growth companies, तो किन कंपनीज की बुक वैल्यू सबसे ज़्यादा स्पीड से बढ़ी है? मदरसन जैसी कंपनी जो एक्विजिशंस करती रहती है उसकी बुक वैल्यू डेफिनेटली बढ़नी भी चाहिए। 25 हाईएस्ट क्यूमुलेटिव पैट कंपनीज, तो ये बता रही है आपको sum of profit after tax. My god, this number is staggering, absolutely staggering. और आप देख सकते हैं कि अगर आपकी टाटा स्टील, वेदांता, इन टाइप की कंपनीज जो कि सिक्लिकल होती हैं तो ठीक है, उन्होंने स्टॉक प्राइसेस ने रिटर्न नहीं दी, बट जो भी आपकी स्ट्रक्चरल स्टोरीज हैं उन्होंने बहुत अच्छे से रिटर्न्स दी हैं। हाईएस्ट क्यूमुलेटिव डिविडेंड कंपनीज, किन्होंने कितना ज़्यादा डिविडेंड दिया है आप देख सकते हैं। आईटीसी भैया होना ही है यहाँ पे, डिविडेंड ही दे रहा है, स्टॉक प्राइस तो बेचारा हिल ही नहीं रहा बड़े सालों से। 25 biggest capex companies, oh my god, जिन्होंने सबसे ज़्यादा इन्वेस्टमेंट्स करी हैं। तो जो भी कंपनी ज़्यादा इन्वेस्टमेंट कर रही है गाइस, मेरी सजेशन रहती है कि जो कैपिटल इंटेंसिव बिजनेस होते हैं उनसे आप दूर रहें। But yes, you have companies like Reliance, oh amazing returns. तो एक लास्ट पॉइंट रह गया, 25 companies with highest increase in debt, obviously you have to have Reliance over here. बाकी लार्सन एंड टूब्रो तो भैया कर्जा लेके ही कंस्ट्रक्शन करेगी, टाटा मोटर्स की दुर्दशा हो रखी है हमें पता है। बाकी कंपनीज को आप अपने आप से स्टडी कर सकते हैं। Now let us skip this part क्योंकि वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी। मैं चाह रहा हूं कि हम जंप करें सीधा क्वेश्चंस के ऊपर। तो ये आप देख सकते हैं, ये बेसिकली यहाँ पे बताते हैं कि कौन सी कंपनी किस ब्रैकेट से उठ के किधर गई है। मिनी कंपनी मेगा हो गई, मिनी कंपनी मिड कैप में चली गई, मिड कैप मेगा हो गई, कोई लार्ज कैप में चली गई, कोई मेगा कैप से लार्ज कैप से मिड कैप से मिनी कैप में आ गई है। तो ये सारी चीज़ें बताई जाती हैं। एक मुझे जो मैट्रिक्स बहुत इंटरेस्टिंग लगा, मार्केट कैप टू जीडीपी। तो आप ये देख सकते हैं जो मार्केट कैप टू जीडीपी है दिसंबर 2020 में ऑल टाइम हाई के पास चला गया है। This just shows markets are going to take a breather somewhere. मुझे अभी भी करेक्शन नहीं लग रही कोई बड़ी, मुझे लग रहा है मार्केट्स का खड़े होने का समय शायद, शायद से आने वाला है। तो let us go towards our questions, I hope. Okay, so the 25 for 25 approach, observe the top 25 wealth creators of the last 25 years. इन्होंने क्या बताया है कि स्मॉल टू मिड साइज थी उस समय 95 में, कंज्यूमर फेसिंग बिजनेसेस थे प्राइमरीली, वो बहुत प्रॉफिटेबल थी, grew to emerge as market leaders. तो ये ज़रूर है पकड़ना, मैनेजमेंट इंटीग्रिटी पे कभी डाउट नहीं करना, कभी भी उस पर कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करना। Step 2, build a portfolio of the potential 25 wealth creators for the next 25 years. क्या आप में पेशेंस है 25 साल के लिए स्टॉक्स होल्ड करने का? नहीं होता लोगों में, बिल्कुल भी नहीं होता। उसके बाद इन्होंने देखिए स्टेप 2 के अंदर ही कई सारी चीज़ें डिस्कस करी हैं कि प्रॉफिटेबल होना चाहिए, लीडरशिप होनी चाहिए, वैल्यू माइग्रेशन का इफेक्ट कहीं ना कहीं आना चाहिए उनके अंदर। फाइनेंशियल्स के अंदर हमने देखा है कि क्योंकि you know ये तो मेरी भी थिंकिंग कहती है, इवन MoneyCraft के अंदर हमारी थिंकिंग यही है कि फाइनेंशियल्स के अंदर कभी भी छोटी कंपनीज में आप बेट मत करो। ठीक है, you might miss a good rally, but, uh, बहुत सारी कंपनीज में पैसा टूटने से बच जाता है। तो टॉप 25 फॉर 25 जो इनकी जो ये इन्होंने पूरी थीसिस करी है गाइस, सोचो 25 stocks इन्होंने दे भी दिए आपको, I mean absolutely astonishing कि इन्होंने you know पूरी एक लिस्ट अपना डेटा एनालाइज करके आपको दे दी है सामने। इनके हिसाब से अगर आप इन 25 कंपनीज के अंदर जाते हो, you are going to make a lot of money and it has beautiful names. Ajanta pharma, Alembic, Astral Polytech, AU small finance bank, Bajaj finance, Bata India, Bayer crop science, Coromandel, Dixon technologies. भाई साहब क्या भागा है डिक्सन का, तो रनअप ही अलग रहा है। डीएलपीएल हो गया, एचडीएफसी एमसी हो गया, एचडीएफसी बैंक हो गया, एचडीएफसी लाइफ हो गया। You have a good chunk of HDFC companies. Honeywell automation, ICICI Lombard, ICICI securities, India mart जिसमें मैं स्टॉक एनालिसिस बना चुका हूं पहले ही, Max financial, Mphasis, Muthoot finance, PNG health, Page industries Jockey का जो ब्रांड है, Syngene, you know Varun beverages जो कि आपकी पेप्सी हो गई, वर्लपूल इंडिया। तो बहुत ही बहुत ही शानदार मैं कहूँगा लिस्ट है। And I absolutely think even this list is going to do wonders अगर आप कोई रिसर्च करे बिना खाली इन 25 कंपनीज में एलोकेशन कर देते हैं इक्वल वेटेज में। Now but this is no investment advice, मैं पहले ही बता दूं। तो ये अपेंडिक्स अपेंडिक्स आ गया भैया, इसको थोड़ा स्किप कर देते हैं हम। ठीक है, हमें समझ आ रहा है कि आप हमें बताना चाह रहे हो, पूरा डेटा भर के देना चाह रहे हो, which is very good, but it won't be very good for this video. तो मैं इसको नीचे नीचे करता जा रहा हूँ। बेसिकली ये बस आपको बता रहा है हर तरीके से कि you know wealth creators किस तरीके से बने हैं, फास्टेस्ट कौन से हैं, बिगेस्ट कौन से हैं। अब आती है बारी उस चेक लिस्ट की, QGLP check list, 25 questions 25 frameworks. तो चेक लिस्ट इन्होंने बताई है जो या बनाई है उस पर काम करते हैं। तो फ्रेमवर्क्स इन्होंने देखे कि अलग-अलग फ्रेमवर्क्स क्या होते हैं मार्केट के अंदर। तो एक फ्रेमवर्क इनका 25 क्वेश्चंस का वो चेकलिस्ट है या जो भी है, बट ये पुराने फ्रेमवर्क्स क्या हैं, तो investing वर्सेस स्पेकुलेशन, ठीक है। उसके बाद हमने देखा कि हाँ आपको किसी ना किसी तरीके से इन्वेस्टमेंट वगैरह करनी होती है, तो इन्होंने कई सारी चीज़ें समझा रखी है उसके अंदर। I am absolutely skipping that. मैं चाह रहा हूँ कि हम इनकी जो चेकलिस्ट है उसके ऊपर आएँ सीधा, एंड बाकी चीज़ों में हम टाइम स्पेंड ना करें इस समय, तो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, वरना चीज़ें कवर नहीं हो पाएंगी। Right, business checklist, what is ये बेसिकली QGLP जो इनकी फिलॉसफी है उसकी चेकलिस्ट है, और इसी को डिस्कस करना चाह रहा हूं मैं, क्योंकि यही मेन you know चीज़ है जो इस वेल्थ क्रिएशन स्टडी से इन्होंने निकाली है। What is the history of the company and management, यानी कि कंपनी का जो प्रमोटर हो गए या जो मैनेजमेंट हो गई या कंपनी खुद हो गई, उन लोगों का इतिहास कैसा रहा है, are they ethical, are they good, are they resilient, उन्होंने किस तरीके से काम किया है, बहुत ज़्यादा ज़रूरी है देखना। Is the company's business model understandable? मैं हमेशा आप लोगों से यही कहता हूं, अगर आपको समझ आ रहा है तो पैसा डालो, पैसा कैसे कमा रही है वो अगर आपको नहीं समझ आ रहा तो पैसा मत डालो। Is the company profitable? If not, is it expected to emerge? तो आपको ध्यान होगा हमने जेल्पमॉक का एक you know स्टॉक एनालिसिस किया था, कंपनी रिसेंटली प्रॉफिटेबल हुई है, बट मैंने आपको क्या कहा, मैं सौ रुपये की मेरी बाइंग हो रखी है उसकी, एंड वो इसीलिए हो रखी है क्योंकि I was expecting it to be profitable, मैं उसका बिजनेस मॉडल समझ पा रहा था। Are the company's terms of trade favourable? Is cash flow healthy? Cash flow healthy होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अगर बिजनेस में आपको कैश ही नहीं मिलेगा, सब कुछ बुक्स पे रह जाएगा तो कोई फ़ायदा नहीं है।
What is the company's cost and margin structure? How has it changed in the past? Again, a very, very important thing to consider. DuPont analysis कैसा होता है? अगर आप ड्यूपॉन्ट एनालिसिस जानना चाहते हैं कि क्या होता है तो उसमें मैं वीडियो अलग से बना दूंगा, बट, uh, बहुत लंबी हो जाएगी वीडियो अगर मैं समझाने बैठा। बट you know आपको basic return ratios, DuPont analysis, ये सारा तो करना ही होता है जब भी आप किसी भी कंपनी के अंदर इन्वेस्ट कर रहे होते हैं। What is the competitive landscape, बाकी लोग कैसे हैं, रोल रेगुलेशंस कैसी हैं, does the company enjoy an economic moat, अगर मोट नहीं है बिजनेस के अंदर तो वैसे भी नहीं जाना चाहिए। Growth checklist, what is the addressable market opportunity, तो बेसिकली मार्केट का साइज क्या है और कितना वो एड्रेस कर सकती है, कंपनी के ग्रोथ प्लान कैसे हैं, सस्टेनेबल है कि नहीं वो ग्रोथ प्लान, बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है चेक करना। मैनेजमेंट की जब हम बात करते हैं तो मैनेजमेंट की इंटेग्रिटी, ट्रांसपेरेंसी, कॉम्पिटेंसी, पैशन है उनमें कि नहीं है, you know, कैपिटल एलोकेशन की उनकी स्ट्रैटेजी कैसी रहती है, ऑर्गेनाइजेशन स्ट्रक्चर कैसा है, ऐसा तो नहीं है कि बहुत रिजिड है और लोगों को मौका नहीं मिलता, कल्चर कैसा है। जैसे हम एच डी एफ सी ग्रुप के अंदर देखते हैं कि कई सारे लोग जो टॉप मैनेजमेंट से निकलते हैं एच डी एफ सी के, वो बाकी कंपनीज में जाके सी ई ओ, सी एफ ओज वगैरह बन रहे होते हैं। तो दैट जस्ट शोज कि एच डी एफ सी जैसी ऑर्गेनाइजेशन है, एच डी एफ सी बैंक जैसी organisation, they are preparing leaders for the future. Does the company have a sound succession planning? Do the owners have enough skin in the game? Have the promoters pledged? अच्छा, तो लार्ज अगर प्लेजिंग है तो डेफिनेटली एक रिस्क है, but we have seen a lot of businesses. TCS में प्लेजिंग है, आप में से किसी को भी शायद नहीं पता होगा, ध्यान ही नहीं जाता हमारा। एशियन पेंट्स में प्लेजिंग है, तो इन बिजनेसेस में प्लेजिंग है, but they are doing very very well. तो हमें देखना है कि लार्ज पोर्शन तो प्लेज नहीं है क्योंकि फिर दिक्कत है। प्राइस की चेकलिस्ट पे आते हैं अब हम। Has the financial modelling be done with earnings estimate for at least 3 years? कि बेसिकली हम जो भी प्राइस उसका देख रहे हैं, जज कर रहे हैं, तो हमें इतना आइडिया है कि हाँ अगले 3 साल में उसकी अर्निंग्स किस हिसाब से आएगी। Is it a QGL stock? अच्छा जी, क्वालिटी, ग्रोथ, लॉन्जिविटी है कि नहीं उसके अंदर। Is valuation reasonable? Is there enough margin of safety? Is the stock reasonably liquid? अब हमारे पास एक दो कंपनीज है तो लिक्विड बहुत ही कम है यार। इलिक्विड मतलब बैड डिलीवरी तो उनमें ऐसे होती है जैसे पता नहीं रोज खरीदो रोज बैड डिलीवरी। तो बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है क्योंकि अगर आप बड़ी पोजीशन उठाना चाहते हैं, बड़ी पोजीशन एग्जिट करना चाहते हैं, तो stocks need to be liquid. What can go wrong with the company's narratives and numbers? तो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है ये चीज़ पता होनी कि कंपनी के साथ गलत क्या हो सकता है। अच्छा अच्छा तो सब देखते हैं। I recently attended India investing conclave and investors conclave जो होती है, बेसिकली सैटरडे संडे को थी। A lot of people are focusing on what is good with the company, but you know बुरा क्या हो सकता है, गड़बड़ क्या है बिजनेस के साथ, उस पर बहुत ही कम फोकस था। तो you know ये बड़ा हमारा एक ह्यूमन माइंडसेट है नॉर्मल, इसके अंदर कुछ ऐसा नहीं है। Now they have gone ahead and suggested what you can do What you can read. इसमें इन्होंने फ्रेमवर्क्स वगैरह इधर उधर से बता रखे हैं, but I honestly do not think कि हमें इसको अब डिस्कस करने की ज़रूरत है डिटेल में। मैं आपको 100% सजेस्ट करूंगा कि आप इसको you know go through करें, बिल्कुल ढंग से पढ़ें। It's going to help you a lot. But जो मेरा मेन था पॉइंट यहाँ पे कि आपको वो 25 क्वेश्चंस का फ्रेमवर्क समझाना, वो आपको समझ आ जाए तो वो हमारा हो चुका है। वरना इनकी चेकलिस्ट के इन्होंने क्वेश्चंस के इतने अच्छे अच्छे एग्जांपल्स लेके एक्सप्लेन किया है यहाँ पे कि मैं आपको डेफिनेटली सजेस्ट करूँगा कि आप इसको गो थ्रू करें। एंड अगर आप गो थ्रू करेंगे तभी you know, अ, आपको एक मैं कहूँगा कि लाइफ में अपने डिफरेंस दिखेगा, पोर्टफोलियोज में अपने डिफरेंस दिखेगा। वेल्थ क्रिएशन स्टडी 2015 से 20, तो ये वो 5 साल का हो गया डेटा। तो अभी तो 25 साल की हमने करी थी जो इन्होंने इस बार किया है काम। बट हम देखेंगे वेल्थ क्रिएशन का ट्रेंड किस हिसाब से रहा है, तो यार ठीक है, सबसे कम हुआ है, बहुत ही ख़राब हुआ है, वेल्थ ज़्यादा क्रिएट नहीं हुई है। कोविड का भी क्रैश आया था, सब कुछ था, और वैसे भी वेल्थ कम क्रिएट हुई क्योंकि अर्निंग्स की ग्रोथ नहीं है मार्केट के अंदर, stocks के अंदर, कंपनीज के अंदर, एंड वो सब हमें दिख रहा है। पिछले 5 साल का डेटा है गाइज ये, तो मुझे नहीं लग रहा कि ये इतना इंपॉर्टेंट है जब हम 25 साल का एनालाइज कर चुके हैं। बट आप देखोगे तो इसके अंदर फिर आपको HDFC बैंक जैसा नेम दिखने लगेगा बड़े आराम से, because HDFC Bank is one of the most most consistent companies that we have. And हम देख सकते हैं फास्टेस्ट वेल्थ क्रिएटर में भैया किसने बाजी मारी है, केमिकल कंपनी और कौन, Tasty Bite is there, okay चलो ठीक है। ये G M M Pfaudler chemical, uh, manufacturing और उस पर फोकस्ड है सारा, जो ग्लास लाइन इक्विपमेंट बनाती है ये, Navin Fluorine, uh, Deepak Nitrite, your Aarti Industries, सब केमिकल कंपनीज। तो केमिकल कंपनीज के अंदर बहुत अच्छी रैली है और कंपनीज भी बहुत अच्छी है, no doubt. Uh, most consistent wealth creators पिछले ओ 10 साल का लिए इन्होंने यहाँ पे, देखिए Pidilite. I mean Pidilite is an amazing company. मेरे को ध्यान है कि पिडिलाइट के जो सीईओ हैं इस समय उनको भी बुलाया था इन्होंने, and he was speaking with Raamdeo Agrawal in the, uh, you know meeting जो हुई थी, जो YouTube पे डली हुई है, तो आप उसको गो थ्रू कर सकते हैं। उन्होंने पूरी चेकलिस्ट लगाई पिडिलाइट के ऊपर, मेरे को बहुत इंटरेस्टिंग लगा। And you know that is how you learn more about businesses, you understand the businesses better. तो कंसिस्टेंट वेल्थ क्रिएटर्स के अंदर हम देख सकते हैं कि यार consumer you know facing businesses जो हैं उन पे ज़्यादा ध्यान दिया जाए। Wealth creator index, okay, I don't think all this is absolutely जो नो मैं कहूँगा कि नेसेसरी, बट मैं इतना बता दूं कि जो कंपनीज अच्छी हैं they are going to perform much better than the Sensex. I mean it's obvious, क्योंकि sensex के अंदर होता है कि बड़ी बड़ी कंपनीज आ जाती हैं, कुछ कुछ बड़ी अंडर परफॉर्म कर रही होती हैं। येस बैंक कितने टाइम तक रहा था, एंड अगर आप इंडिविजुअल इन्वेस्टर हैं तो you realise these things and आप बहुत जल्दी एग्जिट कर जाते हो। PSU companies wealth destroyers as usual, एक कुछ कुछ कंपनीज ने थोड़ा बहुत पैसा कमा के दिया है, बट इसी रीजन से we have MoneyCraft in fact has no coverage on any PSU। तो हमने कहा कि टाइम लिमिटेड होता है भैया, उसी में व्यतीत किया जाए अपना समय जहाँ पे हमें पता है कि हाँ रिटर्न्स आ सकती हैं, वरना रहने दो।
मिनी टू मिड, ये अगेन इनकी रैंकिंग्स आती हैं कि कौन जो बहुत छोटी कंपनी थी वो कैसे बड़ी है, यू नो किस हिसाब से बड़ी बनी है। एंड, uh, ये इनके ठीक हैं, इनके खुद के पैरामीटर्स हैं, uh, मैं उस पर ज़्यादा फोकस नहीं करता। I am in no favour of buying just the mini caps और द मिड कैप्स और the small caps of the world. I have no issues if someone is holding Reliance Industries, because मुझे रिलायंस के अंदर उतनी क्या अगर अगर दिख रही है जितनी एक मिड कैप में दिख रही है, तो रिलायंस में थोड़ा वॉलेटिलिटी का रिस्क कम रहता है। Now wealth creation, valuation parameter analysis. तो गाइस देखिए मोतीलाल ओसवाल के अंदर स्पेशली रामदेव अग्रवाल जी ने ये चीज़ डेवलप करी है कि वो देखते हैं कि पेग वन के अराउंड होना चाहिए, इवन दो तक का वो कहते हैं कि मैं पे कर दूंगा, दो से ऊपर कभी नहीं पे करता, बट पेग मुझे चाहिए कि अगर लेस देन वन है तो बहुत ही अच्छी बात है। अब पेग कैसे कैलकुलेट होता है? पेग कैलकुलेट होता है फ्यूचर अर्निंग्स ग्रोथ के हिसाब से। My problem with this thing is it's subjective. मेरे को लग सकता है कि कंपनी बीस से ग्रो करेगी, किसी को हो सकता है पंद्रह से करे, या तो पास्ट की ग्रोथ को ही फ्यूचर में डाल दो कि हाँ बीस परसेंट से कंपनी ग्रो करती आ रही थी तो फ्यूचर में भी बीस से करेगी, then it starts to make sense a bit. But peg मेरे को बहुत सब्जेक्टिव लगता है, that is why we do not use it, but it's a wonderful thing if you want to use it. Peg ratio basically आप डिस्काउंट कर देते हो और आप देखते हो अगर वो वन के अंडर आ रहा है तो पेग रेशियो का फॉर्मूला क्या हुआ? Price to earning ratio divided by growth ratio, मतलब जो भी आपकी ग्रोथ है, पीई टू ग्रोथ रेशियो कहते हैं इसे, तो ग्रोथ की जो भी परसेंट है उससे आप डिवाइड कर दोगे। एंड अगर आपको है कि पिछले पाँच साल में लेट्स से एक्स परसेंट की रिटर्न्स आई हैं और अगले पाँच साल में एक्स परसेंट की रिटर्न्स वापस आ सकती हैं, तो फिर आप बहुत ढंग से अपनी कैलकुलेशंस करके देख सकते हो। और अगर आपका पेग रेशियो वन के नीचे आता है, वन टाइम्स के नीचे आता है, एब्सोल्युटली इन्वेस्टेबल कंपनी है, अंडर वैल्यूड है। Pay back ratio, now this is something that you do not see every day. Mister Raamdeo Agrawal uses pay back ratio कि मेरा पैसा मुझे वापस कब तक मिल जाएगा एक तरीके से। तो ये उसके अंदर नेट प्रॉफिट्स वगैरह देखते हैं और उस बेसिस पे इस रेशियो को कैलकुलेट करते हैं। You can just read it over here and ये देखते हैं कि कितने टाइम में मुझे पैसा वापस मिल जाएगा अपना। तो कंपनी जो एक्चुअली प्रॉफिट्स डिलीवर कर रही है उस बेसिस पे मुझे कितनी जल्दी पैसा वापस मिल जाएगा। तो जितनी जल्दी मिलेगा तो उतना ही अच्छा होगा। Pay back ratio less than one times fails to offer the highest return for the first time ever. तो ये इस बार लेकिन थोड़ी एक अलग अलग टाइप की आई है। Maybe I tell you why. Market को अब अंदाज़ा लगने लग गया जब से प्राइवेट इक्विटी वगैरह आई है ना, तो आप देख रहे हो बहुत सारी कंपनीज प्रॉफिटेबल नहीं होती, मार्केट उसका फ्यूचर अर्निंग्स को डिस्काउंट कर रही होती है। तो अब ये पाँच साल ले रहे हैं, हो सकता है मार्केट दस साल की अर्निंग्स को डिस्काउंट कर रही है। तो ये सारी दिक्कतें अब हो रही हैं, valuation के मैट्रिक्स बहुत बदल रहे हैं एंड उसके वजह से ये आपको एक, मैं कहूँगा, डिफरेंट सिनेरियोज पर देखने को मिला है, वरना भैया पे बैक रेशियो वन से नीचे तो बहुत ही अच्छा होता है। Wealth destruction companies and sectors, okay perfect perfect, this is one thing I really really wanted to discuss. तो हम देखते हैं financial auto and other cyclicals like metals, mining and capital goods led the wealth destruction. तो मैं जब भी अपने यू नो स्टूडेंट्स को पढ़ाता हूँ या फिर मैं कहूँगा कि हम अपने क्लाइंट्स का जब भी पोर्टफोलियो बनाते हैं, इन दो सेक्टर्स में बहुत रिस्ट्रिक्टेड चलते हैं और इन सेक्टर्स को हंड्रेड परसेंट अवॉइड करके चलते हैं। So this is our philosophy and we realise this the hard way. हमने ये वेल्थ क्रिएशन स्टडी पहले पढ़ ली होती तो शायद uh, पैसा खोने से बच जाते कुछ कुछ कंपनीज में, बट ठीक है चलो यार, सीखते ऐसे ही हैं, मार्केट को फीस देनी पड़ती है। बट मैं नहीं चाहता कि आप लोग मार्केट को फीस दें, तो अगर आप मुझे फीस दें और मुझसे सीखें तो डेफिनेटली जो आप मार्केट को फीस देंगे उससे काफ़ी कम में आप लोग चीज़ें सीख लेंगे। नाउ वेल्थ डिस्ट्रक्शन डेफिनेटली हमें दिख रही है कि किस किस सेक्टर से हुई है फाइनेंशियल्स के अंदर। देखो यार फ्रॉड व्रॉड भी बहुत होते हैं, तो ये सब मतलब वेल्थ डिस्ट्रॉय करते हैं बहुत अच्छे से। एंड हम देख सकते हैं कि आईटीसी जैसी कंपनीज ने भी पिछले पाँच दस साल में कोई कैगर नहीं दी है, तो उनका लिस्ट आ रही है। हंड्रेड बिगेस्ट वेल्थ क्रिएटर्स पिछले पाँच साल के, ऑफ कोर्स यार बिगेस्ट में तो रिलायंस आएगा ही आएगा जिस हिसाब से रन अप दिया है। But I am skipping this list, you can go through it. I think we have covered everything. Thank you so much, आप इतने टाइम मेरे साथ जुड़े रहे इस वीडियो के अंदर, एंड आई होप कि आप लोगों को बहुत अच्छे से चीज़ें सीखने को मिली होंगी, समझ आई होंगी। I honestly do not feel कि अभी इसके अंदर और कुछ है बताने को। इन्होंने अपनी पुरानी वेल्थ क्रिएशन स्टडीज़ का बता रखा है कि हमने क्या क्या स्टडीज़ करी थी। Thank you so much for watching this whole video with me. बहुत मेहनत लगी है, बहुत सारी चीज़ें मेरे को गो थ्रू करनी पड़ी पहले आपको बताने से पहले। मैंने पूरी इनकी वीडियो भी देखी, you know, पूरी इनके जो पीडीएफ है वो पढ़ी है। फिर मैं सोचा कि किन चीज़ों को डिस्कस किया जाए, किन चीज़ों को डिटेल में डिस्कस किया जाए और किन चीज़ों को हम छोड़ सकते हैं। तो thank you so much channel के साथ जुड़े रहने के लिए। आई होप आप लोगों को मेरा जो क्रिसमस और न्यू ईयर का ऑफर है वो भी अच्छा लगा होगा। If you want to take those offers तो आप मुझे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। लिमिटेड टाइम पीरियड के लिए फाइव थाउजेंड की प्राइसिंग रखी है। एंड uh, मैं आप लोगों को यही सजेस्ट करना चाहूँगा कि अपनी you know लर्निंग पे हमेशा खर्च करना चाहिए एंड आप उसको investing ही मान के चलें जो भी आप अपनी लर्निंग पे खर्चा कर रहे हैं। तो आपको basically you know spend on your learning और invest on your learning so that you can invest better in the markets and market से आप और अच्छे से पैसे कमा सकें। तो मेरी तो ये फिलॉसफी है, अगर आप एग्री करते हैं तो आप मुझे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, वरना कोई बात नहीं गाइस, कंटेंट में कोई कमी नहीं आएगी, कंटेंट की क्वालिटी में कोई कमी नहीं आएगी। आप लोगों के लिए वीडियोस और एनालिसिस और हर चीज़ ऐसी आती रहेगी। I know I was one of the few ones who told you Monday को रात को बिल्कुल नींद में मैंने वीडियो बनाई थी, ट्यूसडे की सुबह सुबह पोस्ट कर दी थी कि भैया मार्केट में करेक्शन हुई है, उस पर ध्यान मत दो। Monday I had a very very busy day, मैं पढ़ाता भी हूँ क्योंकि स्टूडेंट्स को, तो मेरे को काफ़ी काफ़ी देर हो गई थी उस दिन एक्चुअली घर पहुँचते पहुँचते। तो मैं यही कहना चाहूँगा कि please learn to reduce noise, learn to you know eliminate noise. और मैं एक बिहेवियरल finance की बुक का लिंक डाल रहा हूँ डिस्क्रिप्शन में, अगर आप उसको यू नो गो थ्रू करेंगे, मैं मतलब नॉर्मली बुक्स आपको ऐसे रिकमेंड नहीं करता, but that is one book which I found very very useful. And Covid crash के टाइम पे मैंने उसको पढ़ा था, तो I could relate much more to what was happening and बहुत बेटर डिसीजन मेकिंग हो गई मेरी। तो मेरी ही नहीं खाली यश की भी और इन, इन टर्न मैं कहूँगा MoneyCraft की और हमारे क्लाइंट्स की। तो यही बात है कि You know reading, learning, इन सब पे खर्चा करना पड़ता है, इन सबको टाइम देना पड़ता है। खाली मॉनेटरी एक्सपेंस नहीं होता, टाइम का भी एक्सपेंस होता है आपका बहुत ज़्यादा। तो उसको अगर आप इन्वेस्टमेंट मान के चलेंगे तभी उसका फ़ायदा है। एंड बिहेवियरल finance पे मैं आप लोगों को एक सीरीज़ भी लेकर आ रहा हूँ, बट मैं लिटरली चाहता हूँ कि आप लोग वो लिंक पे जाएँ, उस बुक को खरीदें और you know उस बुक को पढ़ें। अगर आप उस बुक को पढ़ेंगे तो जब मेरी वो सीरीज स्टार्ट होगी आप और बेटर कनेक्ट कर पाएंगे। अदरवाइज जब सीरीज स्टार्ट होगी तब हम एक एक टॉपिक को डिटेल में डिस्कस करेंगे, वो सब जनवरी में आ रहा है। So guys, thank you so much for watching this one. I'll see you in the next one. Merry Christmas everyone. And बहुत ही जल्द कैपेसिटी इंफ्रा प्रोजेक्ट्स के स्टॉक एनालिसिस के साथ मैं आप लोगों से मिलता हूँ। बाय।